सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन दवाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप MPDTE डारेक्टरेट टेक्निकल एजुकेशन डिपलोमा इंजिनियर यहाँ पर आप इसका फर्स्ट राउंड का सीट अलॉट्मेंट लेटर किस प्रकार से निकाल सकते हैं तो वीडियो को धियान से देखिएगा इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सोक और आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चेनल पर बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले आपको DTE MP Online की ये Official साइट खुल लेना है फिर यहाँ पर आपको इस तरीके से पेज़ देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काउंसलिंग के लिए कोर्स चुने तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है फिर उसके बाद में यहाँ पर आप Graduate Program के लिए निकाल रहे हैं या Diploma Program या Post Graduate तो यहाँ से आपको जैसे Graduate Program इसका Print Allortment निकालना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे फिर यहाँ पर आपको Bachelor of Architecture का यहाँ से आप निकाल पाएंगे यहाँ से Bachelor of Technology का यहाँ से Bachelor of Diploma of Pharmacy बेचलर आप Hotel Management यहाँ से आप इनका सभी का Allortment यहाँ से निकाल पाएंगे तो जैसे आपको Bachelor of Diploma of Pharmacy इसका निकालना है तो चलिए में निकाल कर दिखाता हूँ तो यहाँ से आपको Counseling के लिए आविदन करें इस पर आपको क्लिक करना है फिर यहाँ पर इस तरीके से Page Open हो जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रथम चरण का जो है Seat Allortment Letter, Print Allortment Letter जो की 14 सितंबर 2021 को आचुका है तो 20 तरीक तक आपको निकालना है तो आप इस पर क्लिक हैर इस पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से Page Open हो जाएगा तो यहाँ पर आपको अपना Roll Number आवेदन करमांग डाल देना है इस Box में यहाँ पर अपनी जन्मतित ही आ जाएगी और यहाँ से आपको Select Round कौन से Round का निकालना है तो First Round का निकालना है तो यहाँ पर First आ जाएगा उसके बाद में यहाँ पर अपना Password डालें तो इस Box में अपना Password डाल देना है आपको और यह केपचा कोट को इस Box में फिल कर देना है और Get Detail पर क्लिक कर देना है जिसे आप Get Detail पर क्लिक करते हैं फिर आपके सामने यहाँ पर आपकी Detail सो हो जाएगी तो इसे आपको चेक करना है फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ से View College Branch प्रोफरेंस आप देख सकते हैं यहाँ से क्लिक करके फिर यहाँ पर Allowed College and Branch तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Department of Pharmacy बरकत उल्ला यूनिवर्सिटी भोपाल भी फार्मा तो यहाँ पर यह कोलेज मिला है तो यहाँ पर View Allowment Letter इस पर आपको क्लिक करना है फिर यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं Bachelor of Pharmacy De Pharmacy यहाँ पर Provisional Seat Allowment First Round तो यहाँ पर Seat Allowment Letter जो है डाउनलोड हो चुका है तो आप इस परकार से अपना Seat Allowment Letter डाउनलोड कर पाएंगे तो यहाँ पर आपको अपनी सारी डीटेल चेक कर लेना है उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं Seat Allowment Letter यहाँ पर नेमोप इंस्टिटूट का नाम लिखा रहेगा आपको जो कॉलेज अलोड हुआ है वो यहाँ पर अलोड कोर्स ब्रांच लिखी रहेगी यहाँ पर सारी डीटेल जो है और उसके बाद में यहाँ पर आपको इस कॉलेज में एडमिसन लेना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उसकी डेट दी है 29.21, 5 बेजे तक अगर आपको एडमिसन चाहिए रहेगा तो आप इसकी फीज जमा कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह फीज का जो है डीटेल यहाँ पर दी हुई है तो इसको आपको पल लेना है इसको आपको प्रिंट आउट निकालके या सेप करके अपने पास रख लेना है तो दोस्तो इस तरीके से आप बैचलर ओफ फार्मेसी डी फार्मेसी MPDTE का सीट अलोटमेंट लेटर निकाल सकते हैं यहाँ से तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार की लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के दिए थैंक्यू दोस्तो धन्यवाद